सारांश में आपका हार्दिक स्वागत है। घर का वैद्य सीरीज की इस श्रृंखला में आज उपाय करते हैं बलगम का, कैसे छुटकारा पाएं बलगम से। दोस्तों, अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल सारांश को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया इसे सब्सक्राइब करें और शेयर करें हमारे वीडियोस अपने दोस्तों के साथ अगर आपको पसंद आए तो। गले में जबरदस्त जकड़न, खांसी, छाती में भारीपन, सांस लेने में तकलीफ, लगातार छीकें, नाक बहना और बुखार, ये सारे लक्षण बलगम जमा होने के हो सकते हैं। बलगम बहुत ज्यादा खतरनाक नहीं होता, परंतु लंबे समय तक ऐसी स्थिति में रहने से श्वास संबंधी समस्याएं हो सकती हैं। बलगम जमा होने के बहुत सारे कारण हैं, जैसे बहुत ज्यादा स्मोकिंग, किसी धूल भरे स्थान पर रहना, बहुत ज्यादा या ठंडे गर्म पदार्थों का सेवन तथा मौसम के अनुकूल वस्त्र आदि न पहनना। ऐसी समस्याएं होने पर हम लोग परेशान हो जाते हैं, लेकिन परेशान होने की आवश्यकता नहीं है। कुछ घरेलू उपायों से आप इस समस्या से निजात पा सकते हैं। तो आइए आपको बताते हैं इस समस्या से निपटने के घरेलू उपाय। सर्वप्रथम यह आवश्यक है कि बलगम को निगले नहीं, बाहर फेंकें। खांसी के दौरान बाहर आया बलगम निगलने से परेशानी बढ़ सकती है। एक कप गुनगुने पानी में आधा चम्मच नमक मिलाकर गरारे करें, इससे काफी राहत मिलेगी। नींबू के रस में मौजूद एसिडिटी बलगम को ढीला करके इससे आराम दिलाती है। इसीलिए अगर आप नींबू की चाय में शहद मिलाकर पिएं तो इससे गले को आराम मिलेगा। घर में प्रयोग होने वाले काली मिर्च आदि मसाले कफ को ढीला करने में सहायक होते हैं। काली मिर्च और मिश्री को समभाग में पीसकर घी के साथ पकाकर उसका सेवन करें, इससे काफी आराम मिलेगा और कफ भी बाहर आ जाएगा। इसके आधे या एक घंटे तक पानी पीने से परहेज करें। चाय या चिकन सूप या ऐसे ही गर्म तरल पदार्थ पीने से गले में आराम मिलता है और बलगम बाहर निकलने लगता है। यदि आपका शरीर बलगम को बाहर निकलने में मदद कर रहा है तो इसका मतलब आपकी रोग प्रतिरोधक क्षमता अच्छे से कार्य कर रही है। ऐसे में शरीर की मदद करने के लिए गर्म पानी भरपूर मात्रा में पीना एक अच्छा और कारगर उपाय हो सकता है। साइडर विनेगर भी बलगम को बाहर निकालने में सहायक है। आधे कप पानी में दो चम्मच विनेगर डालकर पिएं। इसका स्वाद थोड़ा तीखा अवश्य है, लेकिन यह है फायदेमंद। डेयरी उत्पाद वस्तुएं जैसे दही व अन्य पदार्थों का सेवन न करें। डेयरी उत्पाद से कुछ लोगों में बलगम ज्यादा प्रगाढ़ हो जाता है, इसलिए इससे बचें। धुएं, धूल मिट्टी और अन्य खतरनाक रसायनों के सीधे संपर्क में आने से बचें। इससे गले संबंधी परेशानियां बढ़ सकती हैं। भाप लेने में बलगम ढीला हो जाता है, अतः ऐसे समय में भाप लेना एक कारगर और अच्छा उपाय हो सकता है।
एक नींबू का रस, थोड़ा सा कुटा हुआ अदरक, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर और एक चुटकी नमक को एक कप उबले हुए पानी में अच्छी तरह से मिलाकर पी जाएं। इससे आपको बलगम की समस्या से फौरन निजात मिल जाएगी। यदि खांसने पर बलगम के साथ खून निकल रहा हो तो तुरंत डॉक्टर से परामर्श लें। ऐसे में ढील बिल्कुल ना बरतें।